नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे द हंड्रेड्स मैन्स की जो मैच है London Spirits versus Walsh Fires के बीच की, यानी LNS versus WEF के बीच की मैच की तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स मैं आपको दिखाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। जैसे कि मैंने मैच को हाईलाइट करके दिखा दिया है, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। और अगर अब तक आपने आप टीम नहीं बनाई तो कोई बात नहीं, नीचे आपको क्रिएट टीम का ऑप्शन जो मिलता है उस पर आपको क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको my team पर जाके एडिट करके दिखाता जाऊँगा कि किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है, और कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ पिछले कुछ वीडियो जाके देख सकते हैं, अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं। कल तो मैंने एक जो वीडियो डाला था उसमें एक टीम में नौ प्लेयर मेरे ड्रीम टीम में थे, तो अच्छे प्रेडिक्शन जा रहे हैं दोस्तों, भरोसा कर सकते हैं। चलिए my team को भी आपको एक बार हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, इस पर आप मुझे क्लिक करनी होगी। पहली टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे काफ़ी ऐसे प्लेयर हैं जिनका परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं रहा है, लेकिन फिर भी हम उनको छोड़ नहीं सकते क्योंकि हमें ग्यारह की टीम बनानी होती है, तो ग्यारह की टीम बनाना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो यहाँ पर सबसे पहले तो हमारे पास कीपिंग में दो ऐसे प्लेयर हैं जिनका मतलब जो प्लेइंग इलेवन में शामिल थे। तो अभी तो फिलहाल मैं हम इस टीम में ए रॉसिंगटन को ही लेंगे, इसके अलावा किसी और को नहीं लेंगे। हालांकि बी मैकडोमोट ने भी एक ही मैच खेला और चवालीस पॉइंट दिए, तो परफॉर्मेंस मैं अच्छा कह सकता हूँ, लेकिन फिलहाल मैं उनके साथ नहीं जाऊंगा। बैटिंग पर चलते तो यहाँ पर पांच बल्लेबाजों को लूँगा जिनका वो ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो काफ़ी अच्छा रहा है। आ, हाँ, पिछले कुछ मैचेस से परफॉर्मेंस डाउन जरूर आया है कुछ प्लेयरों का, लेकिन प्लेयर अच्छे रहते हैं, अच्छे हैं दोस्तों, वो सभी कभी भी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो उनको छोड़ना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। जैसे कि बेन डकेट को मैंने इस टीम में ले लिया, इयान मॉर्गन को भी ऑफकोर्स मैं इस टीम में शामिल करूंगा, जे क्लार्क को मैं इस टीम में जरूर लूंगा। उसके बाद मैंने यहाँ पर देख सकते हैं डी लॉरेंस को ले रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस है। डी बेल ड्रमोंड ड्रमोंड को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। ये ऐसे पांच बल्लेबाजों को मैंने ले लिया है जो कि अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। कोई भी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे करेगा तो आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। इसके बाद ऑफकोर्स मेरे पास इसके पांच बल्लेबाज लेने की वजह से दो ही ऑप्शन बचे थे ऑलराउंडर्स में, तो यहाँ पर डी प्रिटोरियस का दो ही मैचेस खेले पिछले, काफ़ी ज़बरदस्त खेले दोनों के दोनों, उससे भी ज़्यादा मैचेस खेले हो है उन्होंने, लेकिन पिछले दो मैचेस में उनका काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस रहा है। जे थॉम्सन सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस कर किया है अभी तक ओवरऑल अगर इनका भी परफॉर्मेंस देखा जाए तो। तो इस तरह से दो ही ऑलराउंडर मैं इस टीम में लूँगा, ज़्यादा ऑलराउंडर मैं यहाँ पर ले नहीं सकता।
बैटिंग में मैंने ऑलरेडी पाँच बल्लेबाजों को चूज़ कर लिया। गेंदबाजी की बात कर ले तो जेक बॉल को इस टीम में ज़रूर लूँगा, परफॉर्मेंस अच्छा रहा है इनका भी। एम क्रेन को भी यहाँ पर लूँगा, दोनों का परफॉर्मेंस अभी ओवरऑल अगर देखा जाए तो काफ़ी शानदार रहा है। और जी क्रेमशॉ को इस टीम में शामिल करूँगा, ये भी अच्छे खेल रहे हैं और इनके भी अच्छे विकेटें मिलती रहती है, तो आप ज़रूर इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, इनको भी, इन पर भी दाव लगा सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी हमारी टीम तो बन चुकी है और इस अच्छी खासी टीम के लिए एक अच्छे खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन की ज़रूरत होती है। तो सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस जो रहा है अभी तक जे थॉम्सन का, जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूँ, तो इनको कैप्टन और डी प्रिटोरियस को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। इसके बाद चलते हैं, प्रीव्यू कर लेते हैं टीम का। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो मैंने कीपिंग में रॉसिंगटन को ले लिया है, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ फिलहाल तो नहीं जाऊंगा। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पर बैटिंग मेरी ताकत रहेगी टीम की, मेरी पांच बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। बेन डकैत को ले रहा हूँ, जे क्लार्क को ले रहा हूँ, डी लॉरेंस को ले रहा हूँ, डी बेल ड्रमन ड्रम को ले रहा हूँ, इयान मॉर्गन को भी यहाँ पर रहने दिया है मैंने। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो डी प्रिटोरियस और जे थॉम्सन के अलावा कोई और मैं इस टीम में ले नहीं सकता, क्योंकि ऑलरेडी मैं पांच बल्लेबाजों को शामिल कर चुका हूँ। तो आ, हम ज़्यादा बड़ी टीम नहीं बना सकते, ग्यारह से ज़्यादा प्लेयर हम शामिल नहीं कर सकते, तो इसीलिए दो ही यहाँ पर ऑलराउंडर मैं इस टीम में शामिल कर सकता हूँ। इसके अलावा तीन जो गेंदबाज है वो भी काफ़ी बढ़िया है, एम क्रेन, जी क्रेमशॉ को लिया है और जे जे बॉल को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी और एक बढ़िया टीम बन चुके हैं, जिसे आप ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, जिसे आप स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों के लिए अच्छी टीम है। और आप एक एक लीग दोनों भी लगा देते हैं, मतलब एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग, तो भी कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं आने वाला है। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जे थॉम्सन को इस टीम का कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो डी प्रिटोरियस को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है दोस्तों, बढ़िया परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं। तो अगर ये फिर से सक्सेस हो जाते हैं तो आपको ग्रैंड लीग भी जिता सकते हैं, अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये टीम तो अच्छी खासी बन चुकी है, इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। तो दूसरी टीम की अगर बात करें तो मैंने यहाँ शुरुआत से ही चेंजेस करना शुरू कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, डी बैंटन तो प्लेइंग इलेवन में शामिल नहीं थे, इसीलिए उनको तो नहीं ले सकते, लेकिन बी मैकडर्मॉट को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। जैसे कि आपको पहले ही बता चुका हूँ, एक ही मैच खेला है और उसी में उन्होंने चौवालीस पॉइंट दिए, तो अच्छी खासा उनका परफॉर्मेंस रहा है, तो अब इनको इस टीम में ले ले रहा हूँ। अगर बैटिंग की बात करें तो डेविड मिलर को पिछली टीम में नहीं ले पाया था, इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा खासा रहा है। इयान मॉर्गन को वापस ले रहा हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर तीसरे डी लॉरेंस को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो यहाँ पर तीन ही बल्लेबाज मैं यहाँ पे लेने वाला हूँ, उसके अलावा चार ऑलराउंडर के साथ जा रहने वाला हूँ, जैसे कि डी प्रिटोरियस और जे थॉम्सन तो ऑफकोर्स हमारे पास रहेंगे ही, लेकिन इसके अलावा भी मैंने यहाँ पे देख सकते हैं एम क्रेटली को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ और डी एल डॉसन को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। इनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा है।
अगर बात करें तो जे कॉप को मैं एक भी टीम में यहाँ पर शामिल नहीं करूँगा। परफॉर्मेंस के नाम पर इनके पास पाँच छः मैचेस में एक ही मैच में इन्होंने पचपन पॉइंट दिए थे, तो मुझे लगता नहीं कि इनको मैं लूँगा। अगर आप लेना चाहें तो ज़रूर ले सकते हैं, कहीं एक जगह पे आप इन पर दाव लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। इसके अलावा जे बेथल को इस टीम में मैं नहीं लूँगा, ये भी दो ही पॉइंट दे चुके हैं। हालांकि कितने मैचेस के लिए इस इससे अभी कोई मैं नहीं देखूंगा, तो इनको भी यहाँ पर नहीं लूँगा। तो चार ऑलराउंडर ले चुका हूँ, गेंदबाजी में तीन गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। एन इल्स को पिछले टीम में नहीं ले पाया था, डी पेने को भी नहीं ले पाया था, इनको दोनों को ले लूँगा और एम क्रेन को वापस इस टीम में शामिल कर लूँगा। तो कुल मिला के फिर से एक अच्छी खासी हमारी टीम बन चुकी है और अच्छे खासे टीम के लिए हमारे कैप्टन और वाइस कैप्टन भी सही चाहिए, तो इसके लिए नेक्स्ट पर क्लिक कर लेते हैं। और यहाँ पे मैं डी प्रिटोरियस के साथ जाऊंगा एज अ कैप्टन। अगर देखेंगे तो परफॉर्मेंस इनका पिछले दो मैचेस में अच्छा रहा है और डी लॉरेंस को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हूँ। फिर से एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप देखेंगे तो मैंने कीपिंग से ही शुरुआत की है चेंजेस करने की। बी मैकडर्मॉट को ले ले रहा हूँ। पिच यहाँ इन्होंने बिग बैश लीग में काफ़ी धमाकेदार बैटिंग की थी, तो काफ़ी अच्छे अच्छे शतक भी लगाए थे टी ट्वेंटी में, तो इसीलिए इनको ले रहा हूँ। बैट करें बैटिंग की तो डेविड मिलर को नहीं ले पाया था पिछले टीम में, उनको ले ले लूँगा ले लूँगा। डी लॉरेंस को लूँगा, इयन मॉर्गन को लूँगा। तीन बैट्समैन ही रहेंगे इस बार, पिछले टीम में पांच बैट्समैन थे, लेकिन उसका फ़ायदा मुझे ऑलराउंडर्स में होने वाला है दोस्तों। जैसे कि आप देख पा रहे हैं चार ऑलराउंडर्स के साथ मैं यहाँ पे जाने वाला हूँ। जैसे कि एम क्रिथली को ले रहा हूँ, डी प्रिटोरियस को ले रहा हूँ, जे थॉम्सन को ले रहा हूँ और एल डॉसन को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। चारों के चारों बेस्ट ऑलराउंडर्स है दोस्तों। हाँ, परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा रहा है, लेकिन हाँ, कुछ कुछ प्लेयरों का परफॉर्मेंस जैसे कि आपको पहले भी बता चुका हूँ कि पिछले कुछ मैचेस में अच्छा नहीं रहा है, लेकिन प्लेयर ऐसे हैं दोस्तों कि इनमें से किसी को भी छोड़ना काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर चार ऑलराउंडर के साथ मैं जाऊँगा। बात करें गेंदबाजी की तो डी पने को भी ले रहा हूँ, एन इल्स को भी ले रहा हूँ। इन दोनों को अभी तक पिछली टीम में नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे उनको जरूर लूँगा। एम क्रेम क्रेन को भी इस टीम में कुल मिला के तीन अच्छे खासे गेंदबाज मेरे पास है, तो मैं इस टीम में काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं। और मैं सजेस्ट करूंगा कि इस टीम को आप सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग लगाइएगा, और अगर ग्रैंड लीग लगाने के बाद फिर भी अगर आप स्मॉल लीग भी लगाना चाहें तो आप स्मॉल लीग भी लगा सकते हैं, लेकिन टीम ऐसी बनी है कि ग्रैंड लीग के आपको जिताने के काफ़ी चांसेस है इस टीम के, तो इसीलिए मैं सजेस्ट करूंगा कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करना चाहे तो कर सकते हैं, लेकिन पहले एक ग्रैंड लीग ज़रूर लगा दीजिएगा। अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो दोस्तों मैं यहाँ पर कैप्टन बनाने जा रहा हूँ डी प्रिटोरियस को, क्योंकि अगर चाहे तो वो बैटिंग में बैटिंग ऑर्डर में ऊपर भी उन, उन्हें बुलाया जा सकता है, जैसे कि अफ्रीका ने करती रहती है, और वहाँ बैट गेंदबाजी भी काफ़ी शानदार है उनकी, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ और डी लॉरेंस को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों। एक अच्छा खासा ऑलराउंडर है तो एक अच्छा खासा बैट्समैन, एक अच्छे खासे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में पॉइंट दे सकता है, तो एक बैटिंग में भी पॉइंट दे सकता है और आपको अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग करता है तो वो भी वहाँ पे भी पॉइंट आपको दे सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, डी लॉरेंस को कैप्टन और प्रिटोरियस को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, लेकिन प्रिटोरियस को ऑलरेडी मैं एक जगह पे वाइस कैप्टन बना चुका हूँ, तो मुझे लगता है कैप्टन बनाना ज़्यादा बेटर रहेगा। इस टीम को भी अभी क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम देख लेते हैं किस तरह से बनाई गई है मेरी। तीसरी टीम की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पे भी शुरुआत से ही चेंजेस करना शुरू कर लिया है। यहाँ पे दो कीपर के साथ जाऊँगा, बी मैकडर्मॉट और ए रॉसिंगटन, दोनों के साथ जाऊँगा क्योंकि दोनों का परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। वैसे भी बैटिंग में और बॉलिंग में और ऑलराउंडर्स में जिनका भी परफॉर्मेंस अच्छा रहा, ओवरऑल अच्छा रहा है, पिछले कुछ मैचेस में ठीक ठाक रहा है। तो यहाँ पे इन दोनों को अगर शामिल करते हैं और अगर सच में ये दोनों सक्सेस हो जाते हैं तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए यहाँ पर मैं इस तरह से कर रहा हूँ। बल्लेबाजी की बात करें तो यहाँ पे मैं जे क्लार्क को ले रहा हूँ, उसके बाद एल डुप्लॉय को ले रहा हूँ। इन्होंने एक ही मैच खेला है, उनचास पॉइंट दिए, तो इनको भी अगर लेंगे तो हाँ काफ़ी कम लोगों ने लिया है, लेकिन फ़ायदेमंद आपको साबित हो सकता है। अगर बात करें डी लॉरेंस को भी इस टीम में शामिल करूँगा, अगर आप चाहे तो डी बेल ड्रम को भी इस टीम में शामिल कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है इनकी ज़रूरत है। ये तीन बल्लेबाज मुझे लगता है अच्छे रहेंगे हमारे लिए। ऑलराउंडर पर चलते हैं तो यहाँ पर डी प्रिटोरियस और जे थॉम्सन, इनके अलावा किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं करूँगा। फिर से कहूँगा जे कॉप को अगर आप लेना चाहे तो ले सकते हैं। एल डॉसन को मैं ऑलरेडी एक, एक टीम में ले चुका हूँ तो वहाँ पे इनको भी अभी नहीं लूँगा। और तो यहाँ पे गेंदबाजी पर चलते तो चार गेंदबाजों के साथ जाऊँगा, जेक बॉल को लूँगा, एन इल्स को लूँगा, एम क्रेन को लूँगा और इसके अलावा जी क्रेमशॉ को भी इस टीम में शामिल करूँगा। तो चार ऐसे गेंदबाजों को मैंने ले लिया है जो कि अगर चारों के चारों अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं अभी तक इस टीम में, ओ, मतलब इस सीरीज़ में ओवरऑल अगर देखा जाए तो काफ़ी शानदार रहा है। और अगर आप फिर से अगर अच्छा कर देते तो आपको आज मतलब ग्रैंड लीग जिताने में कोई नहीं रोक सकता, इसीलिए यहाँ पर इन चारों को साथ में मैंने लिया है। अगर आप क्रेमशॉ को अगर ड्रॉप करते हैं तो यहाँ पर सी वुड एक अच्छा ऑप्शन है और डी पनाय भी एक अच्छा ऑप्शन है, लेकिन फिलहाल मैं रिस्ट्रिक्ट रहता है, चार ही गेंदबाज ले सकता हूँ अभी फ़िलहाल मैं, क्योंकि ऑलरेडी मेरी टीम बन चुकी है, तो इसीलिए इन दोनों को मैं मुझे ड्रॉप करना पड़ा है। तो इस बार फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं और देख लेते हैं कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कैप्टन बनाने जा रहा हूँ एम क्रेन को और जेक बॉल को वाइस कैप्टन, दोनों के दोनों अच्छे खासे गेंदबाज है। चलिए दोस्तों एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो ए रॉसिंगटन को और बी मैकडर्मॉट दोनों को मैंने इस टीम में लिया है एज अ विकेट कीपर। बाकी कोई और प्लेइंग इलेवन में शामिल ही नहीं है कीपिंग में, तो उनको लेने का कोई चांस ही नहीं है। अगर बात करें बैटिंग की तो जे क्लार्क को ले रहा हूँ, एल do ploy को ले रहा हूँ, इन्होंने एक ही मैच में उनचास पॉइंट दिए, डी लॉरेंस को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से तीन अच्छे खासे बैट्समैन भी ले लिए, दो अच्छे खासे कीपर भी ले लिए जो कि खतरनाक बैटिंग कर सकते हैं। इसके अलावा दो ऑलराउंडर भी मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, डी प्रिटोरियस और जे थॉम्सन, दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों। और ओवरऑल इनका भी परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो काफ़ी शानदार रहा है और डी प्रिटोरियस ने लास्ट दो मैचेस में तो काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस किया है। गेंदबाजी में मैं यहाँ पर मेरी इस टीम की ताकत रहेगी गेंदबाजी, जेक बॉल को ले रहा हूँ, जी क्रेमशॉ को ले रहा हूँ, एन इल्स को ले रहा हूँ और एम क्रेन को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऐसे गेंदबाजों को मैंने इस टीम में शामिल किया है जिनका अभी तक देखा जाए तो ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार रहा है। हाँ, कुछ गेंदबाजों का फिर से कहूँगा कि पिछले कुछ मैचेस में थोड़ा परफॉर्मेंस डाउन है, लेकिन चारों गेंदबाज देख सकते हैं दोस्तों, नाम अगर देखे जाए तो काफ़ी खतरनाक है, चारों के चारों बेस्ट गेंदबाजी कर सकते हैं और विकेटें भी ज़्यादा से ज़्यादा ले सकते हैं, यानी इन चारों में से कोई भी विकेटें ले पॉइंट आपको ज़रूर मिलने वाले हैं। तो इसीलिए यहाँ पर मैं चार गेंदबाजों के साथ जा रहा हूँ। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है। इस टीम को भी मैं सजेस्ट करूंगा ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ करना है। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम तो हमारी बन ही चुकी है, लेकिन कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो थोड़े हटके मैंने यहाँ पर सोचे हैं, क्योंकि दोनों कप्तान और वाइस कैप्टन गेंदबाजों को बनाना थोड़ा रिस्की तो ज़रूर है, लेकिन अगर ये विकेटें अगर निकाल लेते तो यही रिस्क आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होने वाली है, क्योंकि एक विकेट के 25 पॉइंट रहते हैं और अगर बोल्ड या एलबीडब्ल्यू निकाला जाए तो उसके एक्स्ट्रा पॉइंट मिलते हैं। तो इसी वजह से ये दोनों अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो ग्रैंड लीग जिता सकते हैं आपको, या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का करा ही सकते हैं। तो इसीलिए मैं इन दोनों के साथ जा रहा हूँ एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन। और सबसे बड़ी बात तो ये कि इन दोनों पर काफ़ी कम लोगों का ध्यान गया एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने का, लेकिन इनका परफॉर्मेंस अगर देखा जाए ओवरऑल तो अच्छा रहा है, इतना बुरा भी नहीं रहा है कि आप इनको कहीं भी कैप्टन और वाइस कैप्टन ना बना सके। तो चलिए दोस्तों, काफ़ी अच्छी टीम बनी है। ग्रैंड लीग के लिए तो आपको ऑफकोर्स यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है, नहीं करनी है मैं आप पर छोड़ता हूँ। इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, अगर आपको लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है इन तीनों टीमों के कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं, तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। तो I hope आपको मेरी तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो इसे लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुंचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पर जाके उसे ज्वाइन जरूर कर लीजिए, ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सको कि किसे ड्रॉप किया गया और उसकी जगह पर आप किसको ले सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।